हेलो दोस्तों, नमस्कार। Stock market classes इस चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया है ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल ज़रूर सिलेक्ट करके रख लेना, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो उसका टाइमली नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे। तो चले दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, आज का टॉपिक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एंड रिसेंटली जो Share Market में कुछ चीज़ें चल रही ना, तो इसके चलते मुझे कुछ नई चीज़ें पता चली है कि रिटेल इन्वेस्टर को कुछ बेसिक चीज़ें, यस दोस्तों बिल्कुल Share Market से रिलेटेड जो बेसिक चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। इनफैक्ट इनमें से कुछ चीज़ें ऐसी है जो कि Share Market से रिलेटेड भी नहीं है एंड इतनी बेसिक है दोस्तों जो कि आप लोगों को स्कूल लेवल पे सिखाई जाती है, वो भी बहुत सारे लोगों को यहाँ पे पता नहीं है या फिर उनको पता था बट वो भूल चुके हैं। सो ऐसी कुछ चार बेसिक चीज़ें मैं आपको यहाँ पे इस वीडियो में यहाँ पे बताने वाला हूँ Share Market से रिलेटेड। एंड खास करके वीडियो जैसे कि आपको पता ही है मैं इन्वेस्टर्स के लिए वीडियो बनाता हूँ क्योंकि मैं खुद एक इन्वेस्टर हूँ। तो चाहो तो अगर आप ट्रेडर होंगे तो भी इस वीडियो को देख सकते हो, कुछ ना कुछ आप लोगों को नई चीज़ें सीखने को यहाँ पे मिल सकती है। सो दोस्तों ये चार बेसिक रूल्स आपको यहाँ पे पता होनी चाहिए एंड अगर आपको ये नहीं पता है तो Share Market में एक रुपया भी आपने लगाना नहीं चाहिए क्योंकि आपको फिर बहुत बड़ा लॉस शायद से हो सकता है। सो ऐसे कौन से वो चार रूल्स है, बेसिक रूल्स है वो, तो चलिए उन्हीं को जान लेते हैं। तो चलिए रूल नंबर वन दोस्तों, बहुत ही सिंपल, portfolio. आप सभी लोगों को पता है portfolio मतलब क्या है। हाँ सर, हमने भी portfolio बनाया है, मेरा दस शेयर का portfolio, मेरा बीस शेयर का portfolio है, मेरा पाँच शेयर का portfolio, मेरे के पास सौ शेयर का portfolio, what ever. सो दोस्तों बेसिक रूल है दोस्तों, Share Market में अगर आपने portfolio बनाया है for a investment purpose, please उसको रोज़ रोज़ नहीं देखना होता है। यस दोस्तों, बिल्कुल सही सुना आपने, रोज़ चेक नहीं करना होता है कितना पोर्ट-, मेरा portfolio ऊपर गया, कितना मेरा नीचे गया। चलो ठीक है, मान लेते कि आपने पैसा लगाया, देख लेते, चलो वो भी एक चीज़ मैंने एक्सेप्ट कर ली। बट सेकेंड चीज़ कि बहुत सारे लोग उस portfolio को निफ्टी के साथ कंपेयर करने बैठ जाते हैं। मतलब आज निफ्टी एक परसेंट ऊपर गया सर, बट मेरा portfolio तो नीचे रहा। दोस्तों अगर आप ये करते रहोगे, ये बेसिक रूल है, ये बिल्कुल भी करना नहीं होता है। एंड ये कोई मैं आज की बात नहीं कर रहा हूँ, इसके ऊपर पूरा यहाँ पे आप देख सकते हो लगभग लगभग तेरह मिनट का वीडियो बनाया मैंने। कब बनाया देख सकते हो, एक साल हो गया कि Stock Market में निफ्टी सेंसेक्स आपको बर्बाद कर देगा। क्यों बर्बाद कर देगा? अरे आपके portfolio का, राइट, एंड निफ्टी सेंसेक्स के ऊपर नीचे जाने का कोई संबंध नहीं होता है। हाँ, अगर आपने निफ्टी फिफ्टी के ही पचास शेयर पूरे खरीद के रखे हैं तो फिर आपका ऑब्वियसली तो फिर आपको टेंशन ही नहीं होगी, निफ्टी ऊपर जाएगा उतना भी आपका portfolio ऊपर, निफ्टी नीचे तो आपका भी portfolio नीचे, राइट, उसके लिए वेटेज भी उतना देना पड़ेगा। बट ये चीज़ें मैं आपको बता चुका हूँ कि ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। अगर आपको ये वीडियो देखना है, मैं लिंक ऊपर आई बटन पे दे देता हूँ, जाकर देख लेना वापस एक बार, आपकी आंखें खुल जाएगी। ये एक बेसिक नियम है कि portfolio को रोज़ चेक करना नहीं होता है, एंड अगर करते भी हो तो उसको निफ्टी सेंसेक्स के साथ कंपेयर करते मत बैठ लेना, because जैसे मैंने कहा Share Market में आठ हज़ार से भी ज़्यादा आपको छोटी मोटी सब कंपनियां मिलाकर आठ हज़ार से भी ज़्यादा कंपनीज देखने को मिलेगी।
एंड निफ्टी फिफ्टी क्या होता है? Share market की टॉप पचास company as per the market cap. अभी निफ्टी फिफ्टी में ही जो शेयर्स है क्या वही चलते हैं क्या? तो बिल्कुल भी नहीं। निफ्टी के बाहर भी शेयर्स हम लोगों को देखने को मिल जाते हैं। कोई ए शेयर है जो कि हंड्रेड टक्का भाग रहा है, कोई जेड शेयर है जो चालीस टक्का भाग रहा है, कोई सी शेयर है जो पचास टक्का भाग रहा है, कोई डी शेयर है ट्वेंटी परसेंट गिर रहा है, कोई बी शेयर है जो ढाई सौ टक्का भाग रहा है। सो अगर आपके पास ये शेयर्स है एंड निफ्टी फिफ्टी में ऊपर नीचे यहाँ पे हो रहा है तो आपको क्या करना है इसका? तो ये चीज़ आप लोगों को समझ में आनी चाहिए। बहुत सारे लोगों के पास क्वालिटी शेयर्स है एंड वो क्या करते हैं, उसका portfolio भी बनाते हैं एंड निफ्टी ऊपर गया बट आज के दिन हमारा portfolio नहीं भागा तो उसको बेच देते हैं। कोई सेंस की बात नहीं है दोस्तों, टोटल टाइम पास वाली बात है, टोटल टाइम पास। आप किसी को भी जिसको Share Market की अच्छी नॉलेज है उसको पूछ लेना कि क्या मैं सही बोल रहा हूँ या फिर गलत बोल रहा हूँ, आपको समझ में आ जाएगा। सो प्लीज़ portfolio को ठीक है, हम हर कोई देखता ही है, बट उसको प्लीज़ इंडेक्स के साथ रोज डेली बेसिस के ऊपर कंपेयर मत करना। ये बेसिक रूल है, इससे आपका पेशेंस लेवल भी खत्म हो जाएगा। अच्छे अच्छे शेयर्स आपने चुने होंगे portfolio में, रोज़ थोड़ी ना भागते हैं। अगर हर रोज़ मार्केट भागता तो हर कोई आ जाता। तो ये बेसिक मिस्टेक्स बिल्कुल भी मत करना दोस्तों, वरना आपको बाद में बहुत ज़्यादा पछतावा यहाँ पे हो सकता है। Then दोस्तों अभी आ जाते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट के ऊपर, पॉइंट नंबर टू। सो दोस्तों शेयर का प्राइस, यस दोस्तों एकदम बेसिक रूल है कि एक शेयर है एक्स वाई जेड जो कि पाँच रुपये का है, दूसरा शेयर है ए बी सी जो कि पाँच हज़ार का है। सच बोलना, आप कौन से शेयर को प्रेफर करोगे? मैक्सिमम लोग दोस्तों पाँच रुपये के शेयर के और ज़्यादा फोकस करने जाते हैं। हाँ, अभी इस चैनल को लोग अभी जो रेगुलर बेसिस के ऊपर अभी देख रहे हैं तीन से चार साल से, उनको मैं धीमे धीमे करके यहाँ पर लेकर आ चुका हूँ। देखिए वैसे तो प्राइसिंग का किसी शेयर के साथ कोई ताल्लुक नहीं होता है दोस्तों, बट बहुत सारे रिटेल इन्वेस्टर का फेवरेट टॉपिक होता है सस्ता शेयर। अरे पाँच हज़ार का शेयर हम देखेंगे भी नहीं। मैं एग्री करता हूँ कि आपके पास पूंजी नहीं है, बट इसका अर्थ ये नहीं ना कि हम लोग सस्ते सस्ते शेयर पे यहाँ पे देखने जाए। मोबाइल फ़ोन खरीदने के लिए हमारे पास पैसे है, बट शेयर खरीदने के लिए नहीं। सो ये जो गलती है बहुत सारे लोगों को महंगी पड़ी है। इतिहास गवाह है दोस्तों, 2013 के केस की बात करें तो आरकॉम जैसा शेयर पचास रुपये पे चलता था एंड एम आर एफ का शेयर साढ़े बारह हज़ार। लोगों को लगता था अरे साढ़े बारह हज़ार का शेयर किसको चाहिए, बिल्कुल भी नहीं। एंड साढ़े बारह हज़ार का शेयर को डबल होने के लिए मतलब पच्चीस हज़ार जाने मतलब होना पड़ेगा। इससे अच्छा ये आरकॉम खरीद लेते, पचास का सौ तो ऐसे ही यूँ ही चुटकियों में यहाँ पे हो जाएगा। इसी सोच के चलते बहुत सारे लोगों ने आ, मतलब आरकॉम के शेयर को खरीदा था 2013 में एंड बोले एम आर एफ किधर जाएगा पच्चीस हज़ार, राइट, डबल होने के लिए। एंड 2023 अभी की सिचुएशन क्या है, आरकॉम 96% क्रैश हो गया, पचास का साठ भी छोड़िए सीधा दो रुपये पे आके बैठा है। एंड एम आर एफ साढ़े बारह हज़ार का शेयर एटी एट थाउजेंड हो गया, मतलब छः सौ परसेंट से भी ज़्यादा के रिटर्न्स। सो ये बेसिक नियम है दोस्तों। अगर आपको ये आदत है कि सस्ते शेयर्स में मैं जाऊंगा, दो रुपये के शेयर का शेयर में खरीदूंगा, ये दो का चार तो यूं ही बन जाएगा।
बिल्कुल भी नहीं बनेगा दोस्तों, इतना सिंपल नहीं है। कोई शेयर एक ज़माने में 400-500 का चल रहा था, वो आज दो रुपये पे आया है, कुछ तो कारण होगा ना, टाइम पास के लिए थोड़ी ना होगा। तो वो कारण आपने जानना चाहिए, बहुत बड़ी गड़बड़ी रहती है। एंड कोई शेयर अगर दस बारह हज़ार का लगभग लाख रुपए के करीब जा रहा है, भाई कुछ तो उसमें क्वालिटी होगी ना। तो ये जो माइंडसेट है, ये बेसिक माइंडसेट है। अगर इसके विपरीत अगर आप जाओगे, विपरीत जाना मतलब क्या, शेयर के प्राइस को जाकर अगर शेयर खरीदना स्टार्ट करोगे, ऐसे बहुत सारे लोगों के portfolio में, म-, म-, बहुत सारे रिटेल इन्वेस्टर का portfolio है जिनमें आप लोगों को सिर्फ पेनी स्टॉक्स दिखेंगे, दो रुपये का शेयर, चार रुपये का शेयर, दस रुपये का शेयर, बीस रुपये का शेयर, राइट। तो ये इसी बेसिक रूल के शिकार है कि वो प्राइसिंग देखकर डिसीजन लेते हैं एंड कई सालों तक होल्ड करेंगे। मैं तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हूँ, अरे दस के आप पचास साल होल्ड करो कोई फ़ायदा नहीं, आप चिंदी कंपनी में जा रहे हो। तो ये सेकेंड टाइप की मिस्टेक है जो कि आपने यहाँ पे बिल्कुल भी करनी नहीं चाहिए। Then दोस्तों अभी आ जाते हैं रूल नंबर थ्री के ऊपर, बहुत ही इंपॉर्टेंट। इसके ऊपर तो दोस्तों मतलब लगता है कि अभी पूरा वीडियो इसी के ऊपर जाने वाला है, बहुत ध्यान से देख लेना। बट उसके पहले अगर आपने डीमैट अकाउंट अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में 25 वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है, प्रॉपरली कमेंट सेक्शन में मेंशन कर देना, तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे वीडियोस आप लोगों को मेरे साइड से बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे, ताकि आप Share Market को आसान भाषा से सीख सको। तो चलिए पॉइंट नंबर थ्री को कंटिन्यू कर लेते हैं। एंड येस, एक और चीज़ याद आ गई कि ज़रूर ऐसे वीडियोज़ को लाइक कर देना दोस्तों, आपके लाइक के कारण मेरा मोटिवेशन यहाँ पे बढ़ जाता है कि मैं ऐसे और यूनिक यूनिक टाइप के लर्निंग वाले वीडियोस जिनकी मार्केट में मतलब देखा गया ना दस दस हज़ार रुपया मांगते हैं, ये इतनी सी चीज़ सिखाने के लिए जिसकी वैल्यू कुछ भी नहीं है, तो आपके लिए ऐसी सारी चीज़ें मैं फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पे बनाते रहूँगा। तो चलिए पॉइंट नंबर थ्री के ऊपर आ जाते हैं। adani, यस दोस्तों, ये देखिए adani शेयर से रिलेटेड मैं कोई बात नहीं करने वाला हूँ, बट ये जो फिलहाल adani ग्रुप में ये जो चीज़ें चल रही है दोस्तों, इसके चलते कुछ रिटेल इन्वेस्टर के मतलब लिटरल में कह सकता हूँ दोस्तों बेसिक गणित मैथ्स भी उनको नहीं आता है। बुरा मत मानना, मैं किसी का इंसल्ट नहीं कर रहा हूँ, बट बात अगर कड़वी लगे तो उसको एक्सेप्ट कर लेना, एंड एक्सेप्ट करके अगर आप रेक्टिफाई करोगे किसको रिजल्ट मिलने वाला है, मुझे, आप ही को मिलने वाला है। तो दोस्तों मैंने देखा कि मेरा दूसरा चैनल भी smkc आपको पता ही है, मैंने adani से रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस बनाए थे एंड उसमें एक भयंकर कमेंट आ गए, एंड वो कमेंट्स मतलब एक दो नहीं थे, इससे बहुत सारे कमेंट्स थे। मैं बोला अगर ये इस राह पे चल रहे हैं तो बॉस मतलब आप बोल ही सकते हो कि बैंड ही बजने वाली है इनकी। मतलब देखिए adani का शेयर था एक, आपको पता ही है adani एंटरप्राइज, क्या हो गया वो सिक्सटी परसेंट क्रैश हुआ, राइट। अभी adani के शेयर्स क्रैश ही हो रहे हैं, सो सिक्सटी परसेंट क्रैश हुआ एंड कुछ दिनों के बाद नेक्स्ट डे में adani का शेयर थर्टी परसेंट भागा, सिक्सटी परसेंट क्रैश हुआ, थर्टी परसेंट भागा। कितना रिकवर हुआ adani एंटरप्राइज का शेयर, आप मुझे बताओ। तो सर अगर देखा गया, आप बोल रहे हो कि adani एंटरप्राइज का शेयर सिक्सटी परसेंट ऊपर से गिरा एंड नीचे से बोल रहे हो कि थर्टी परसेंट भागा, अरे मतलब हो गया ना पचास परसेंट तो यहाँ पे रिकवर हो गया, बस अभी और तीस परसेंट भागेगा तो ये सिक्सटी परसेंट जितना गिरा था रिकवर हो गया। दोस्तों ये लॉजिक के चलते अगर आप चलोगे तो लिटरली आप मतलब Share Market में लुट जाओगे। मतलब ये देखिए adani का शेयर देख रहे हैं, ये देखिए adani एंटरप्राइज ही है, यहाँ से लेके यहाँ तक कैलकुलेट करो कितनी गिरावट है पता है, सिक्सटी वन परसेंट गिरावट है, हम सिक्सटी ले लेते हैं।
आप देख रहे हो नीचे से हुआ ना थर्टी परसेंट की रिकवरी, तो किधर आधा आधे लेवल पे आना चाहिए था, नहीं आया। क्यों नहीं आया पता है आप लोगों को? क्योंकि आपको बेसिक गणित क्या होता है वही नहीं पता है दोस्तों। मतलब चलो एक एग्जांपल देना चाहूँगा कि जैसे कि मान लीजिए एक शेयर 90% क्रैश हो गया, क्या हो गया, 90% ऊपर से नीचे गिरा, एंड वही शेयर अगर 90% नीचे से ऊपर भागा, क्या ये दोनों सेम है 90%? तो दोस्तों ये दोनों अलग-अलग होता है। सर क्या बोलने की कोशिश कर रहे हो? चलिए आ जाते हैं, आपको एग्जाम्पल सिखा लेता हूँ। ये एक बार सीख गए ना दोस्तों तो आपकी बहुत सारी गलतफहमियां दूर हो जाएगी। देखिए एक शेयर है, एक्स वाई जेड पकड़ लेते हैं, ठीक है, सौ रुपये का शेयर है, अगर वो 90% क्रैश हुआ, हंड्रेड रुपी का शेयर, I hope आपका कॉन्सेंट्रेशन है इधर, हंड्रेड रुपी का शेयर 90% क्रैश हुआ तो हंड्रेड माइनस नाइन्टी परसेंट कितने पे आएगा? सर कितना सिंपल है, हंड्रेड का शेयर नाइन्टी परसेंट क्रैश, नब्बे रुपया उड़ गया, दस का आ गया, बिल्कुल सही जवाब, एकदम सही जा रहे हैं आप लोग। अभी वो शेयर दस का है, ठीक है, अभी नेक्स्ट दिन दस रुपये का शेयर वो नाइन्टी परसेंट भागा, बताओ कितना जाएगा? सौ का शेयर नाइन्टी परसेंट गिरा, दस आ गया, दस का शेयर नाइन्टी परसेंट भागा तो वापस सौ जाएगा। यही दोस्तों गलती हो रही है, वो सौ नहीं जाएगा दोस्तों, वो उन्नीस जाएगा। यही प्रॉब्लम आपको समझ में नहीं आ रही है। ये सिंपल सा गणित है, ये कोई Share Market का लेक्चर नहीं चल रहा है, ये नॉर्मल सा गणित है जो कि लोगों को समझ में नहीं आ रहा है। आपको झूठ लग रहा है? ओपन कर लो कैलकुलेटर, इंटरेस्ट है तो, कि हंड्रेड माइनस नाइन्टी परसेंट कितना होता है? टेन होता है, and ten plus ninety percent boss hundred नहीं होता है, उन्नीस होता है। ये चीज़ आप लोगों को समझ में यहाँ पे आनी चाहिए, और यही चीज़ बहुत सारे लोगों को नहीं समझ में आ रही। अभी जो मैंने आप लोगों को फॉर्मूला बताया ना, कौन सा, कि नाइन्टी परसेंट डाउनफॉल होना एंड नाइन्टी परसेंट नीचे से ऊपर जाना, ये अलग-अलग होता है। आप चेक कर सकते हैं यहाँ पे कि नाइन, यहाँ पे नाइन्टी परसेंट गिरा है और ये नाइन्टी परसेंट भागा है, इतना ही भागा है, आधा भी नहीं हुआ है। इसका अर्थ समझे आप लोग क्या है कि अगर वो दस तक आया शेयर, हंड्रेड का शेयर था, ठीक है, नाइन्टी परसेंट क्रैश हुआ, दस तक आया, तो ये दस वाला शेयर को वापस सौ जाने के लिए कितना परसेंट भागना पड़ेगा? आपको समझ में आ रहा है ना कि दस, हंड्रेड का शेयर दस तक आया, उसको वापस इसी लेवल पे आने के लिए कितना भागना पड़ेगा? तो दोस्तों इस सवाल का जवाब है नौ सौ टक्का। कितना? नाइन हंड्रेड परसेंट। ऊपर से नाइन्टी परसेंट गिरा, नीचे से नाइन्टी परसेंट भागा तो वो रिकवर नहीं हुआ, उसको नौ सौ टक्का भागना पड़ेगा। ये बेसिक मैथ्स है, क्योंकि बेसिक मैथ्स क्या बताता है कि कोई भी शेयर ऊपर से कितना गिर सकता है, मैक्सिमम हंड्रेड परसेंट गिर सकता है, उसके ऊपर नहीं जाता है। बट नीचे से शेयर भागने के लिए कितना भी वो भाग सकता है। आपने देखा होगा ना, नीचे से कैलकुलेट करके देखो कोई भी शेयर का परसेंटेज, जाओ चार्ट पैटर्न ओपन कर लो अच्छे अच्छे स्टॉक्स का, मिलता है कि नहीं, सौ परसेंट, दो सौ परसेंट, चार सौ परसेंट, हज़ार परसेंट, एक लाख परसेंट, दो लाख परसेंट। बट ऊपर से नीचे कोई भी स्टॉक क्रैश हो रहा है, देखा मुझे कोई भी अगर, अ, टेन से मतलब जीरो से लेके हंड्रेड के बीच में ही रहेगा, ऐसा रहेगा कि कोई माइनस टू हंड्रेड परसेंट मिलेगा ही नहीं। ये बेसिक मैथ्स है दोस्तों, इसीलिए ये जो कंपैरिजन आप कर रहे हो ना कि शेयर ऊपर से इतना गिरा नाइन्टी परसेंट एंड बाद नेक्स्ट दिन नाइन्टी परसेंट भागा, उतना नहीं, उसको 900 परसेंट, मतलब जो आप समझ रहे हो ना, जो कि adani से रिलेटेड जो लोगों को डाउट आ रहा था कि ये तो 60 परसेंट गिरा ऊपर से एंड 30 परसेंट रिकवर हुआ, बस नेक्स्ट दिन और 30 परसेंट भागेगा, हो गया थर्टी थर्टी सिक्सटी हो गया। तो दोस्तों थर्टी नहीं, उसको तीन सौ चार सौ भागना पड़ेगा तब जाके वो पुराने लेवल पे आएगा। और इस बेसिक मैथ्स का पता ना होने के चलते बहुत सारे लोग शेयर खरीद रहे हैं। मतलब आप समझ, समझ रहे हो, ये इसका Share Market से कोई लिंक नहीं था, बट इसका सिंपल गणित से लिंक था। तो अगर आपको ये गलतफहमी थी, I hope आपको दूर हो गई होगी। ये हर किसी ने सीखा है, स्कूल में हम लोग भूल जाते हैं, इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है। तो इस फिराक में कोई शेयर नहीं खरीदना होता है। I hope आपको अच्छी तरीके से एग्जाम्पल समझ में आया होगा। एंड आ जाते हैं हमारे पॉइंट नंबर फोर के ऊपर। अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया, ज़रूर लाइक कर देना, इतनी सारी चीज़ें आपको सीखने को मिल रही है। अगेन कह रहा हूँ, फ्री में सिखा रहा हूँ, यही चीज़ें यहाँ से ही कॉपी करके आपको लेक्चर्स में बताई जाएगी बहुत सारे। तो ये चाहो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके भी रख सकते हो। आखिरी पॉइंट तो दोस्तों, difference between trading and investment. Yes, बहुत सारे लोगों को trading क्या होती है एंड investment क्या होता है यही नहीं पता है। दोस्तों ये अलग-अलग चीज़ें हैं। Trading शॉर्ट टर्म के लिए की जाती है and investment long term horizon के लिए यहाँ पे किया जाता है। इन चीज़ों को समझो। यहाँ पे trading में स्टॉप लॉस रखा जाता है। यूजुअली मैं investment में मैं पर्सनली स्टॉप लॉस नहीं रखता हूँ। मैंने इसके ऊपर भी वीडियो बनाया था कि स्टॉप लॉस रखना चाहिए कि नहीं। जब तक वो कंपनी के business में जान है, जब तक वो कंपनी के फंडामेंटल स्ट्रांग है, जब तक जो चीज़ मैं उस कंपनी में देख रहा था उसमें कोई बदलाव नहीं हो रहा है, उस कंपनी का शेयर कितना भी गिरे मैं उसमें बने रहता हूँ। एंड अगर उस कंपनी में गड़बड़ी हुई, चाहे फिर वो एक परसेंट भी ना गिरे, मैं निकल जाऊँगा। तो इसीलिए ये सारी चीज़ें मैं आपको क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि trading के रूल अलग होते हैं, investment के रूल अलग होते हैं। बहुत सारे लोग इन चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं। जैसे कि अगर मैं कोई शेयर बोलता हूँ कि एक्स वाई जेड शेयर, ये तो कमाल का शेयर है, investment दस साल में तो ये हो सकता है, दस गुना हो सकता है। एंड नेक्स्ट दिन की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें कि थोड़ा सा यहाँ पे गिर गया, तो बहुत सारे लोग देखते हैं अरे सर यहाँ पे तो गिरावट हो रही है, हम लोग क्या करें। अरे आप इन्वेस्टर हो ना, इन्वेस्टर को दस साल के लिए चलना है। मैंने इसका एग्जाम्पल दिया था विराट कोहली का। विराट कोहली क्या है, एक लॉन्ग टर्म का प्लेयर है। उसको एक इनिंग में अगर वो जीरो पे भी आउट हो गया तो इसका अर्थ ये नहीं कि हम लोग उसको portfolio मतलब इंडियन टीम से बाहर फेंक देंगे। ये चीज़ों को समझो आप अच्छी तरीके से, ये एक बेसिक चीज़ें हैं। बहुत सारे लोग investment को एंड trading को मिक्स कर देते हैं। अभी बीच में एक पेनी स्टॉक था, वहाँ पे मैंने आप लोगों को बोला था, वैसे मैं रिकमेंडेशन नहीं देता हूँ, बट फिर भी अगर कोई जाना ही चाहता है तो इतने इतने इस पे जा सकता है along with this stop loss, right. वो एक trading वाली बातें थी, वो बात investment होने वाली नहीं थी। तो इन चीज़ों को समझो दोस्तों, trading अलग चीज़ होती है, investment अलग चीज़ होती है। Trading शॉर्ट टर्म के लिए की जाती है एंड trading में अगर देखा गया तो कभी-कभी फंडामेंटल से भी हमारा कोई ताल्लुक नहीं होता है। अगर कोई अच्छी न्यूज़ आ रही है तो उसमें भी trading की जाती है, राइट, क्योंकि कुछ ही टाइम के लिए हमें उस मोमेंटम का फ़ायदा उठाना होता है। That's it, पैसा बन गया, टाटा बाय बाय। उसके बाद वो कंपनी रहे या डूबे हमें उससे कोई मतलब नहीं। बट investment में कहानी पूरी डिफरेंट होती है।
तो ये बेसिक रूल है दोस्तों, ये डिफरेंस आपको पता होनी चाहिए, तभी जाके Share Market में पैसा लगाना, वरना आप अटक सकते हो। तो जाते जाते समरी क्या थी कि पहला portfolio को रोज़ चलो देख ही लेते हो, बट इसको इंडेक्स के साथ कंपेयर मत कर लेना एंड चेंज तो बिल्कुल भी मत कर लेना इंडेक्स को देखकर। सेकंड, शेयर के प्राइस को, पाँच रुपये का शेयर अच्छा है, पाँच सौ का, पाँच हज़ार का ख़राब है, गलत चीज़ है। देन तीसरा, गणित सिखा दिया मैंने आपको, ऊपर से शेयर गिरना जितने परसेंटेज और नीचे से उतना भागना, ज़मीन आसमान का अंतर है, एग्जाम्पल भी दिखा दिया। And fourth, trading versus investment. So ये बेसिक रूल थे, कोई इसमें रॉकेट साइंस नहीं था। सो ज़रूर इनके ऊपर वर्क करना। अगर इसमें भी अगर आप मतलब बोलते हैं ना, अगर आप किसी कोई एक गलती होती होगी, कोई बात नहीं, एक्सेप्ट कर लेना, हो गया, इस वीडियो के बाद आपने सीख लिया, अभी आप चेंज कर लेना, आपको ये आने वाले समय में अच्छी सारी चीज़ें सीखने को यहाँ पे मिल जाएगी। सो आशा करता हूँ वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, तो ज़रूर लाइक एंड शेयर कर देना। एंड एक और चैनल है smkc करके, तो इसका लिंक भी मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है। ओरिजिनल चैनल को ही फॉलो करना, लगभग डेढ़ मिलियन के आसपास सब्सक्राइबर है, बहुत सारे फेक चैनल्स यहाँ पे फेक लोगों के साथ ओपन हो चुके हैं। सो वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक कर देना, शेयर कर देना एंड सब्सक्राइब भी करके बेल आइकन को हिट करके यस ऑल भी सेलेक्ट करके रख लेना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।